कि अगाइज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाईए हेलो एव्रीवन मैं इम्राण सर्थ आज मैं आपको NCRD टेक्स्ट्बूक चैप्र नमबर 2 एक्सेस 2.3 कुस्टर नमबर 3 में सॉल्व कराने हो ला तो देखिए कुस्टर में दिया क्या है इसमें obtain all the other zeros of 3x power 4 plus 6x cube minus 2x square minus 10x minus 5 if two of its zeros are root 5 upon 3 minus root 5 upon 3 then find the others zeros अब कुस्टर यह है कि कितने total zeros होंगे आपको simple ध्यान देना है आपको जो भी आपका equation होगा उस equation में आपको highest power find करना होगा तो उपर equation जो दिया हुआ है उसमें highest power जो है वो 4 है highest power 4 है that means क्या होगा total number of zeros जो होंगे वो आपके 4 होंगे तो already आपको two zeros दिया हुआ है that means आपको और दो zeros आपको निकालना होगा आपको ध्यान दीजी कैसे find करेंगे हम लोग इसका एक formula है most of zeros क्या होता है plus और minus में दिया होता है तो most of mistake करते है student कि एक बार इसको plus ले लेते हैं हम लोग और एक बार हम लोग minus ले लेते हैं लेकिन क्या होता है यह concept totally wrong है क्योंकि एक example RD सर्वाम यह दिया हुआ है कि दोनों में plus दिया है तब तो यह set नहीं होगा तो formula set के से करना है आपको आपको हमें इसा जो है x minus रखना है आपको x minus रखना है तो इससे क्या होगा यहाँ पर plus है तो plus यहाँ पर आएगा तो plus minus क्या हो जाएगा minus 5 upon 3 हो जाएगा और यहाँ पर minus है तो minus minus become plus हो जाएगा इस तरह से यह एक बार plus और एक बार minus आता है तो यह आप समझगे क्या करना है आपको हमें से तो यह हो गया अब इसको क्या करेंगे इसको हम लोग A-B और A-B A-B और A-B का फॉर्मुला क्या होता है A²-B² तो मैं एक काम करता हूँ A²-B² मैं फॉर्मिट कर देता हूँ इसको आप A समझे और इसको आप भी समझे minus 5 upon 3 अब इसको solve करते हैं हम लोग इसको क्या solve करेंगे इसको हम लोग X² अब square है यहाँ पर root है तो क्या हो जाएगा 5 upon 3 equal to 0 इसकी नीचे कुछ नहीं है तो क्या होगा 1 होगा आप इसको आप cross multiplication कर लीजिए इसको 3 बंजा 3X² minus 1 5 जा 5 3 बंजा 3 equal to 0 तो क्या होगा आपका यहाँ पर 3X² minus 5 3 multiply 0 इसको 0 अब इस से हम इस पूरे equation को divide करेंगे हम लोग देखें यहाँ पर लिखें लोग 3X power 4 plus 6X3 minus 2X square minus 10X minus 5 यहाँ पर देखें प्रॉलम यह है इसमें जो degree of power जो है वो maintain है descending order में means 4, 3, 2, 1, 0 इसमें जो है यह 2 है 1 कहां गया जब कोई missing power हो तो आपको ध्यान रखना है missing power को set करने के लिए आपको plus लिखना है आपको और 0X की help लेना है हमेशा plus ही आएगा तो set करता हूँ यहाँ पर मैं 3X square plus 0X minus 5 अब divide करना start करता हूँ अब देखें divide कैसे होगा आपको सबसे पहले सिर्फ और स्रिफ first term को set करना है सिर्फ और सिर्फ first term को set करना है बाकि सारे term अपने आप आजाएंगे तो देखिए पहला set क्या करोगे यहाँ पर यहाँ पर 3 चाहिए हमको तो 3 दिया हुआ है X पावर 4 चाहिए यहाँ पर X स्क्वेर दिया है तो हम यह करेंगे X स्क्वेर तो क्या आजाएगा 3 X पावर 4 पहला set कर दिया अपने आपका काम हो गया बाकि अपने आप आएगा कैसे आएगा प्लस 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 0 multiply 1 0 X multiply X square X cube minus plus minus 5 multiply X 5 X square अब second stage में क्या होता है आपको जो साइन दिया है उसको opposite sign लेना होता है minus है तो plus plus है तो minus plus है तो minus minus plus cancel हो गया minus plus minus 6 में से 0 हो गया तो क्या बचेगा 6 X cube बड़ी की sign plus की plus minus minus 5 में 2 गया किता बचेगा 3 बचेगा लेकिन बड़ी की sign क्या है यहाँ पर plus है तो यहाँ plus क्योंकि जब नीचे का sign लिख लेता है हम लोग तो हमें बीच का sign भूल जाना होता है नीचे और उपर का sign ही यार लगना होता है अब minus 10 X अब क्या करना आपको देखो यहाँ पर यहाँ plus 6 X cube set करना है आपको तो 3 यहाँ पर है पहले sign set कर लिए हमें प्लस का 3 2 जा 6 हो गया X square है तो X लिख लिए तो X cube आ गया तो 6 X cube अब plus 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 0 multiply 2 0 X multiply X X square minus plus minus 5 2 जा 10 X अब क्या होगा step sign change करने का minus है तो plus plus है तो minus plus है तो minus अब minus plus क्या होगा minus minus plus minus बड़े की sign plus की तो 3 X square plus minus minus अब 0 हो गया है तो कुछ problem ना हो इसलिए क्या करता हूँ यहाँ पर मैं plus 0 X लिख लेता हूँ जिसमें कोई confusion ना हो gap ना है इसमें अब मैं एक term नीचे लिखे लेता हूँ minus 5 का अब यहाँ पर क्या चाहिए plus चाहिए यहाँ पर plus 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 हो गया अब क्या चाहिए हमको 3 X स्क्वेर तो पहले ता 3 X स्क्वेर दिया है तो 3 X स्क्वेर को मैं 1 से multiply कर लूँगा तो मेरा 3 X स्क्वेर आ गया पहले टम को set करना है बाकी अपने आप आएगा तो प्लस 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 जिरो मल्टिप्लाइ वन जिरो X मल्टिप्लाइ वन X माइनस प्लस माइनस 5 अज़ा 5 साइन चेंज कर दिजी जिरो आ गया अब यह जिरो आने के बाद सम यहाँ पर end नहीं होता क्योंकि आपको number of zeros find करने है आपको तो जो यहाँ पर कोईसियंट आया है कोईसियंट क्या है यहाँ पर कोईसियंट आया है X स्क्वेर प्लस 2X प्लस 1 इकोल टो 0 यह कोईसियंट जो आया है वो 3 term में है और 3 term जब भी आता है आपको splitting method करना होता है splitting method means L method जो मैं कहता हूँ तो क्या करना है आपको L method के लिए मैं ड्रॉ कर देता हूँ rough diagram के लिए L first term और last term मों multiply करना है तो 1 बंजा 1 आप यहाँ प्लिक लिजिए और जो 20 में जो दिया हुआ है alpha number along with sign तो प्लस 2 तो ऐसा को multiply करिए जिसका plus minus करने पर 2 आ जाए तो 1 बंजा 1 1 बंजा 1 यह plus करेंगे तो आ जाएगा 2 that means हम लिख सकते हैं आप पर middle term splitting करके x square plus x plus x plus 2 equal to 0 अब 4 term में इसको डिवाइड हो गया है तो 4 term के लिए क्या करेंगे हम लोग दो-दो term से हम common निकालेंगे हम लोग इसमें से common इसमें से common इसमें से common क्या आएगा x तो x plus 1 इसमें common कोई नहीं है जिसके कोई नहीं होता सबका मालिक एक होता है तो क्या लिखेंगे हम लोग 1 x plus sorry यहाँ पर 2 2 नहीं है यहाँ पर यहाँ पर 1 तो यहाँ पर 1 लिख दिया इकोल तो 0 जब यह दो bracket में जो number alphabet आते तो same होता है मतलब 95% answer right हो जाता है तो गहले खेंगे x plus 1 x plus 1 दो बार common था यह एक बार लिख लिया और यह x यहाँ पर अब plus 1 लिख लिया हम दोने इकोल तो 0 अब x plus 1 equal to 0 and x plus 1 equal to 0 x equal to minus 1 and x equal to minus 1 मतलब जो find कहने कहा था है यह उन्होंने other zeros तो other zeros क्या हो गया minus 1 और minus 1 और power हमारा 4 था degree of point of miles के अंदर तो 4 zeros चाहिए था यह 2 zeros दिया हुआ था और यह 2 zeros find किया आपका answer आपको मिल गया यह अगर solution आपको देखना हो तो please फिंसोड ले लिजी इसका अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो please like कर देना और अभी तक मेरा चैनल सब्स्राइब नहीं किया हो तो सब्स्राइब कर लेना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दूआ में याद रखना अल्ला हाफिस